आज एक, हम सभी जानते हैं कि विशेष दिन है, हाला कि हमारी मात्र भाषा हिंदी के लिए किसी एक दिवश विशेष को आज़ित करने की कोई ऐसी आश्यक्ता नहीं है, लेकिन फिर भी कई बार कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो सांकेतिक होती हैं, जहां पर हमें अपने भाव, अपने विचार और अपनी भावनाओं को प्रस्तुत करने के लिए सतत हम प्रयासरत रहें, निरंतर हम प्रयासरत रहें और भाषा की सम्रिद्ध में हम अपना अल्प योगदान करते रहें, उसके लिए ऐसे दिवश मनाये जाने चाहिए, क्यों साक्षातकार भी होता है, उनके शब्दों को सुन करके हम अपने आपको प्रेना से भी वही बहुत करते हैं, इस कारेक्रम के मुख्य आते थी, प्रसिद्ध कभी, डॉक्टर कमलेश शर्मा जी, इस कारेक्रम के संयोजक, इस हिंदी दिमस कारेक्रम के संयोजक, प्रफसर सौरप सकसेना जी, जिनके अप्रतिम प्रयास से हम आज डॉक्टर कमलेश शर्मा जी को अपने बीच पा रहे हैं, क्योंकि आज और विशेश रूफ से आज हिंदी दिवस्त के दिन इन जैसे लोगों की उपस्तिती अपने आप में किसी भी इस तरीके के समारों, किसी भी ऐसे आयोजन को सफल बनाती है, एक हस्ताक्षर है हमारे अपने प्रयास पर उनकी उपस्तिती, हम सभी जानते हैं कि भाषा किसी भी देश के, किसी भी समाज की भाषा, एक समवात का अस्थापित करने का सशक्त माध्यम है। हम जो सोचते हैं, हम सोचते भी भाषा में है कई बार, हलाकि यह कहा जाता है कि सोच की कोई भाषा नहीं होती, लेकिन जो हम सोचते हैं, जो हम विचार करते हैं, उसको चर्चा के माध्यम से लोगों तक प्रभावी रूप में प्रस्तुत करने का सशक्त माध्यम भाषा है और हम जिस भाषा को अपनी मात्री भाषा के रूप में हम देखते हैं अस्थापित करते हैं हिंदी पुरुजदर सौरफ सक्सेना जी ने जैसा उलेख किया कि गत एक हजार वर्षों में हिंदी भाषा अपने स्रेजन अपने परिस्क्रण और विक्सित होने की जो प्रक्रिया रही है उस प्रक्रिया में न जाने कितने भारतिय भाषाओं छेत्रिय भाषाओं का बहुत बड़ा योगदान रहा है चाहे वो अवदी हो चाहे वो ब्रज हो किसी भी भाषा को देखे हिंदी में हम देखते हैं कि इन सभी भाषाओं का एक प्रतिविम्ब देखता है और इस पूरी प्रक्रिया में हिंदी भाषा ने पूरे जन मानस को पूरे समाज को पूरे देश को एक एकरित करने का कारे किया है और जब भी भारत में जब भी इस द इन भाशाओं के माध्यम से हमारे बीच में ऐसी महान विभूतियां उत्रपन्न हुई हैं, चाहे वो स्वामी तुलसिदासजी के रूप में रामतिरित्मानस की अस्थापना हो, चाहे वो कबीरदासजी के माध्यम से उनके कहे हुए शब्दों का एक संकलन, चाहे जैसा ग्रंथ जो संस्कृत में लिखा हुआ जिसको कि किसी एक सामानेजन के लिए बड़ा कठिन था किसको समझ पाना जिसको पढ़ पाना उसको इस भाषा में भाषा अंतरीत करके लोगों तक पहुंचाने का माध्यम रहा हो और आज हम देखते हैं कि बड़े गर्व के कियों में हमें अपने आपको ढालना चाहिए उसके जीते जाकते प्रमार हैं रामचरी तुमानस को पढ़ते हैं तो हम यह कहते हैं कि रामचरी तुमानस का कितनी भी बार हम रामचरी तुमानस का स्रमर करें कितनी भी बार हम रामचरी लाएं देखें हर बार ऐसा लगता है कि हम नए सी रे से शुरू कर रहा है प्रारम कर रहा है उसका और राम चरीत मानस को हम पढ़ते हैं तो हम कहते हैं कि हमारा पुत्र हो तो राम जैसा हो पिता हो दशरत जैसा हो भाई हो लक्षमर जैसा हो भरत जैसा हो पत्नी हो सीधा जैसी हो हमें से हर व्यक्ति वो बनना चा किस प्रकार की भूमी का हमें एक अपने संबंध के रूप में स्थापित करना चाहते हैं। दूसरी तब महाभारत का अनुकरण कोई नहीं करना चाहता है, कोई यह नहीं चाहता कि हमारे घर में, हमारे परिवार में, हमारे समाज में ऐसी परिस्तिती उत्पन हो जो महाभारत को जर्ण दे, तो महाभारत का, जो महाभारत है, हम उसको कभी यह नहीं कहते कि अनुकरण के हित में हो, महाभारत जैसा खारत, तो हमारे इस भाशा के विकास में, भासा को, हिंदी भासा को परिस्क्रित करने में, उसके विकास में इन सारी विधाओं का बहुत बड़ा योगदान रहा है, और वरतमान में जोब हम देखते हैं, तो आज युवावर को, जिस ओज के, स्वतनता के बाद हम अगर देखें तो लेखों को बड़ा योगदान रहा हो। चाहे हो जाए प्रगास नाणाई जी का अंदोलन हो। कि जब उनकी उन पंक्यों पर गद्धी छोड़ोगी जनता आती है, रामधारे सिंग देनकर जी की रचनाये, ये हमेशा से सभी के लिए प्रेना सुनूत का कारे करती रही है। और हम एक संस्थान के रूप में हमेशा हमारा ये प्रयाश्रा है कि हम एक जो हमारी अपनी संस्कृती है, जो हमारी अपनी भाशा है, उसको पूरता फलित-फूलित होने के साथ-साथ वरतमान में जो तकनीक है, जो हमारे करते हुए एक समावेशी सिक्षा प्रदान करने की विवस्ता हम कर पाएं और गत 26 वरसों में ITS एक संस्थान जिसकी नियूज 1995 में हमारे चेयर्मेन डॉक्टर राज पी चठा साथ ने रखी थी आज उन पचास चात्रों के साथ प्रारम किया गया वो सिक्षा संस्थान प्रदान की जा रही है निश्चित रूप से संस्था के से जुड़े हुए जो हमारे चेयर्मेन साहब है उनके खुशलनेतित्तों मार्ग दर्शन और प्रेना का एक परिणाम है जिसमें हम सभी एक गुरूप के रूप में अपना योगदान अलप योगदान कर पा रहे है और निश्चित रूप से हमारा योगदान इसी प्रकार चलता रहेगा आज हमारे बीच में आज की परिस्तितियों के अनुसार जिस प्रकार की रचनाओं की आउशकता है जिस किस प्रकार से युवा में जोश भरा जा सकता है किस प्रकार से उनको प्रेरित किया जा सकता है ऐसी बहुत सारी रचनाएं हैं, हुमारे जो बीच में आज मुख कहते थी के रूप में उपस्तित हैं स्वी कमिले शर्माजे, उनके द्वारा रची गई हैं और हम इनको बड़े बहुत लंबे समय से सुनते भी रहे हैं और इनकी कुछ रचनाओं में जिनमें हो सकता है कि आज हमें ऐसा भागय प्राप्त हो, कि हम उनको उनमें से कुछ को सुन पाएं कि देश द्रूबीत हमें नहीं होता, हम देश भित में खरी बात ही करेंगे और र सभी छात्रों की ओर से आपका सवगत करता हूं और इस सत्र को हम एक प्रेरक्ष सत्र के रूप में हम सभी लेकर आगे बढ़ेंगे, इसी विचार के साथ हमें हमारा निमांतर स्विकार करने के लिए और आपकी इस वस्दिती के लिए बहुत-बहुत धरन्यबाद मैं सुर